नमस्कार, आइए बात करता हूँ सबसे पहले कनिष्ठा उंगली के बारे में। कनिष्ठा उंगली और सूर्य की उंगली के प्रथम पर्व तक पहुँच जाए, कट तक पहुँच जाए, तो इससे अच्छी कोई भी उंगली कनिष्ठा उंगली नहीं होती है। यानी कि बौद्धिक क्षमता के लिए, बौद्धिक स्तर पर दूसरों को प्रभावित करने के लिए, सही समय पर सही निर्णय लेने के लिए, जीवन में तरक्की उन्नति करने के लिए, किसी भी इसको रिस्क को रिस्क को लेने की क्षमता जो होती है ऐसे लोगों में होती है और निश्चित रूप से वो अपने टारगेट को पा करके ही के ही चैन लेते हैं। अब बात करता हूँ यहाँ पर मैं सूर्य की उंगली के बारे में। सूर्य की उंगली जो यश और मान सम्मान के लिए जानी जाती है, अपने जीवन के लिए तरक्की के लिए जानी जाती है, माता पिता से संबंध और उनकी बुढ़ापे में सेवा के लिए जानी जाती है। आपके सेकंड पर्व पर यदि मैं देखता हूँ तो ये यहाँ पर राज्य सरकार से संबंधित उंगली का पर्व है, यानी व्यवहारिक पर्व में थोड़े से यहाँ पर स्क्रैचेस आए हुए हैं, जिन स्क्रैचेस के कारण मैं एक बात जरूर कह सकता हूँ कि जो आपकी इस समय जिस भी संस्थान में है वहाँ पर कुछ बाधाएँ आपकी लगी हुई हैं, उन बाधाओं के कारण आपको यहाँ पर ज़्यादा उन्नति तरक्की नहीं मिल रही है। कुल मिलाकर किसी बदनामी का यहाँ पर योग नहीं है। साथ ही साथ दोनों उंगली के बीच में यहाँ पर शनि और सूर्य की उंगली के बीच में गैप है। इस गैप के होने के कारण व्यक्ति के जीवन के अंतर्गत व्यक्ति अपने माता पिता की सेवा नहीं कर पाता है। बुढ़ापे में भाई बहनों से भी संबंध व्यक्ति के सामान्य स्वरूप ही रहते हैं। तो ये इस प्रकार का यहाँ गैप बीच में है। अब बात करता हूँ मैं इसके बाद में शनि की उंगली के लिए। शनि की उंगली यानी कि ढैया, शनि की साढ़े साती कैसी प्रभावी है इस व्यक्ति के ऊपर। पर्व दोनों तीनों एकदम समान रूप से हैं, यानी कि जो दो पर्व यदि समान बराबर के हों तो ऐसे व्यक्ति पर ज़्यादा शनि का प्रभाव नहीं होता है। कुल मिलाकर अगर मैं देखता हूं तो किसी प्रकार के बहुत बड़े रोग के संकेत नहीं हैं, लेकिन जिन पर्वों को देख करके हम जान पाते हैं कि आपके पास धन की स्थिति कितनी मजबूत होगी, वो सामान्य किस्म की यहाँ पर दिखलाई पड़ती है। अब बात करता हूं मैं बृहस्पति की उंगली के बारे में। बृहस्पति की उंगली पत्नी से सहयोग के लिए, संतान से सुख सहयोग के लिए, साथ ही साथ जानती है, जानी जाती है ईश्वर कृपा के लिए। आप किस तरह के व्यक्ति हैं, क्या लल्लो चप्पो करने वाले हैं या किस अपने आप के स्वाभिमान को रखने वाले हैं। यहाँ कुल मिलाकर के स्वाभिमानी व्यक्ति हैं, आपको स्वाभिमान अच्छा प्यारा है और ईश्वर की कृपा से भी मैं कहूँगा नहीं कि बिल्कुल ईश्वर की कृपा आप पर है, ऐसे कोई खराब यहाँ पर संकेत नहीं। साथ ही साथ बहुत यहाँ से ज़्यादा नहीं बोल सकता, लेकिन यहाँ पत्नी और अपने आप में बच्चों का सुख सहयोग है।
आइए बात करता हूं बुध पर्व के बारे में। बुध का पर्व जहां माना जाता है आपका पर्व थोड़ा सा दबा हुआ है और यहाँ पर पर्व जब दब जाए और ये रेखाएं भी हों तो इसको कहते हैं धन के आगमन की रेखाएं। तो धन के आगमन की रेखाएं तो हैं, परंतु पर्व दबा हुआ है। पर्व दबा होगा, पर्व उठा हुआ होगा, यानी कि धन के आने से पहले धन के ठिकाने लगने के आगमन, ऐसा संकेत इनसे बोला जाता है। मैं बात करता हूं इसके बाद में आपके सूर्य पर्वत के बारे में। सूर्य का पर्वत जहां यश मान सम्मान के लिए जाना जाता है, वहां पर यदि मैं देखता हूं तो ये वो उंगली है आपके पास में जिसके द्वारा यदि पर्व रेखा है आपके पास में, जिसके द्वारा व्यक्ति अगर बहुत अच्छी तरीके से अगर मेहनत कर लेता तो उसे राज्य सरकार से संबंधित कार्यों से लाभ भी मिल जाता। कुल मिलाकर के आपके जीवन के अंतर्गत यदि ऐसा नहीं होता है तो व्यक्ति प्राइवेट सेक्टर से भी राज्य सरकार की नौकरी के बराबर लाभ प्राप्त करता है धन का। कुल मिलाकर के आपकी मेहनत में किसी प्रकार का कमी नहीं और साथ ही साथ जहां रहते हैं वहां सम्मान भी है। अब बात करते हैं भाग्य पर्वत पर Bhagya rekha की। भाग्य पर्वत पर Bhagya rekha का होना अनिवार्य होता है। जब इस प्रकार की रेखा आपके हाथ के अंदर बने तो इसको अगर एक दूसरे की रेखाएं चढ़ कर के थोड़ा सा काटती हैं तो इसको कहते हैं भाग्य के लिए संघर्ष करना, यानी कुल मिलाकर Bhagya rekha है, लेकिन जो आपको बहुत रगड़ेगी, संघर्ष कराएगी, तब जाकर के आपको फल देगी, यानी कर्म रूप में जाकर के ज़्यादा मेहनत कराएगी और भाग्य तब आपका बनेगा। तो ये रेखा बदलती रहती है, इनके लिए ज़्यादा चिंता करने की। अब ये वर्तमान की स्थिति को बता रहा हूँ। अब मैं बात करता हूँ आपके यहाँ पर कुल मिलाकर के आपके दूसरे चित्र में भी देख लेते हैं। यहाँ पर तो इस तरह की रेखाएं हैं मिल रही हैं और यहाँ पर बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रही हैं। तो यही कुल मिलाकर जहाँ पर थोड़ा सा संकेत दिखते हैं, यानी कि कुल मिलाकर ये इस रेखाओं का जो फल होता है, इसमें कहते हैं यदि रेखाएं उठ करके मंगल पर्व से और बृहस्पति पर्व को देखें तो व्यक्ति अपने जीवन की कामनाओं को पूर्ति करता है। अब कामना क्या होती है? व्यक्ति के जीवन में मकान होता है, पत्नी होती है, बच्चे होते हैं, उनकी जिम्मेदारी होती है, धर्म के प्रति आस्था होती है। तो ये सभी चीज़ें यहाँ पर आपको जरूर मिलने वाली हैं। आइए बात करता हूँ मैं आपकी हृदय रेखा के बारे में। हृदय रेखा और बहुत ही मजबूती के साथ में हृदय रेखा जो शनि पर्व के नीचे जाके खत्म हो गई। ये अच्छा संकेत मैं इसलिए नहीं बोलता कि मैंने कहा जब हृदय रेखा के अंदर आपकी रेखा जाकर शनि पर्व के नीचे खत्म हो जाए तो उसको कहते हैं व्यक्ति स्वार्थी हो जाता है, यानी कि प्रेम संबंधों में भी स्वार्थी हो जाता है, यानी कि अपनी जॉब में भी, और अपने जीवन के कार्यों को पहले सोचेगा मैं अपना करूंगा, बाद में सोचेगा कि मैं दूसरों, दूसरों का करूंगा। तो इस प्रकार से कह सकते हैं। और कुल मिलाकर जहां तक इस रेखा का सवाल है, अभी किसी भी प्रकार के कोई हृदय के रोग यहाँ पर दिखलाई नहीं पड़ते हैं।
चलिए मैं बात कर देता हूं इसके बाद में आपके मंगल के कर्म पर्व के बारे में। मंगल पर्व कर्म रेखाएं एक दूसरे को इलज करके जाने वाली रेखाएं, यहाँ पर एक्स का चिन्ह भी बनाने वाली और नीचे को भी काफी एक्स जैसी स्थितियों को दर्शाने वाली ये स्थितियां, यानी कुल मिलाकर अगर मैं देखूं तो इस पर बहुत ज़्यादा स्क्रैचेस बने हुए हैं। जब वो स्क्रैचेस होते हैं तो ये तो रेखा हुई जो आगे तक चली गई, इनको तो कहते हैं भाई ये मन के अंदर हिम्मत करते हैं, मेहनत करते हैं, लेकिन जब अंदर वाले पर्व के अंदर ही कुल मिलाकर एक्स जैसी स्थितियां हों पीड़ित, तो व्यक्ति को उन कर्म का कुल मिलाकर के लाभ नहीं मिलता। तो ये इस प्रकार की रेखा यहाँ मंगल से यदि इसको देखने का प्रयास करें बुध की तरफ, तो मेहनत के द्वारा व्यक्ति धन अर्पण करता है, भाग्य उसका इतना ज़्यादा साथ नहीं देता है। चलिए मैं बात कर लेता हूँ इसके बाद आपकी सीधा सीधा Buddhi rekha के बारे में। Buddhi rekha और यहाँ से यहाँ कुल मिलाकर के इसको मैं ज़्यादा ढलवाई बोलता हूँ, यानी कुल मिलाकर अगर इसको बैलेंस में अगर कहूँ तो थोड़ा मंगल और चंद्र पर्वत के अगर बीच में रहती है तो ज़्यादा बैलेंस कहलाती है। ये थोड़ी सी रेखा जब ज़्यादा ढलवा हो जाती है तो थोड़ा सा व्यक्ति को मानसिक चिंताएं बहुत जल्दी कर जाती है, कभी कभी व्यक्ति बहुत जल्दी घबरा जाता है। बुद्धि की कमी की बात नहीं कर रहा हूँ, बस ये है कि इतना है कि कभी कभी व्यक्ति जल्दी से घबरा जाता है, ये इन बात को कह सकते हैं। चलिए ये सब हो गया। अब बात करता हूँ मैं उसके बाद आपके सीधा यहाँ पर चंद्र पर्वत द्वितीय। देखिए ये यहाँ पर बहुत अच्छी रेखा है, इनको मैं कहता हूँ ये मंगल पर्व की जब द्वितीय पर्वत इस पर, पर रेखा खड़ी हो तो ये वो रेखाएं होती हैं जो आपको आपके कार्य क्षेत्र के अंदर तरक्की दिलाने के लिए आतुर हैं, यानी कि तरक्की के संकेत यहाँ से मिले। ऐसे में कोई झगड़ा झंझट मुकदमा हो जाए तो उसमें भी विजय प्राप्त हो जाती है। तो ऐसे संकेत इन रेखाओं से जाने जाते हैं। अब बात करता हूं चंद्र पर्वत के बारे में। चंद्र पर्वत है, यहाँ से बहुत सारी चटक चटक के रेखाएं एक तरह से शुक्र से इधर चलते हैं या केतु से इधर चले, कुल मिलाकर जहाँ पर है चिंता की रेखाएं, यानी ये मानसिक स्थिति को बहुत पीड़ित पहुंचाने वाली, बहुत कभी-कभी बहुत ज़्यादा भागदौड़ करवाने वाली रेखाओं के रूप में जानी जाती है। तो ये अच्छे संकेत नहीं है जो आपकी मानसिक चिंता को दर्शाते हैं। चलिए मैं बात करता हूं इसके बाद एक अन्य रेखा के बारे में। शुक्र पर्व और शुक्र पर्व से निकलने वाली रेखा, इसके दो तरीके से तरीके होते हैं। देखिए यहाँ से अगर चलती है तो कुछ अंदर की तरफ हल्का सा दीप बनाती है, इसके बाद चल करके ये रेखा यहाँ पहुंच जाती है। अब इनके फल किस प्रकार से बोले जाते हैं ये मैं आपको बताता हूँ। देखिए इस रेखा का मतलब होता है जब शुक्र से बुध की तरफ रेखा का संबंध बने तो यहाँ से दो तीन बात होती है। ऐसा व्यक्ति के मन के अंदर व्यापार के लिए उमंग चली है, यानी कुल मिलाकर कोई व्यक्ति व्यापार करना चाहता है। दूसरी बात, ये बौद्धिक स्तर को दर्शाती है कि आप थोड़ा सा परिवार के लोग, क्योंकि शुक्र जो है परिवार का कारक है, अगर परिवार में पत्नी का सहयोग ले लें, उसकी सलाह ले लें तो व्यक्ति तरक्की कर जाए। कई बार इनको बोला जाता है विवाह के बाद आपके भाग्य उन्नत रेखाएं, तो ये इस प्रकार से रेखाएं। अभी इनको मैं पूरी तरीके से व्यापारिक रेखाएं नहीं बोल सकता। अन्य रेखाओं के बारे में थोड़ा थोड़ा सा यहाँ पर जरूर बोलना चाहूंगा।
जैसे एक रेखा को आप यदि यहाँ से देखेंगे तो मंगल पर्व से निकल करके इस तरह से कुछ क्रॉस सा बनाती हुई मंगल पर्व को ही जाए, यानी कि थोड़ा सा अदलाव बदलाव की कोशिश करेंगे, लेकिन कुल मिलाकर नौकरी से आपको लाभ मिल जाएंगे। तो इस प्रकार के संकेतों को दर्शाने वाली है। एक रेखा यहाँ शुक्र पर्व से निकल करके हल्का हल्का जाकर और यहाँ सूर्य पर्वत तक चली जाती है, यानी कि आपको संसाधनों के लिए बनाने के लिए दूर स्थानों से जुड़ना पड़ेगा। एक रेखा यहाँ शुक्र पर्व से निकल करके हल्की हल्की जाकर के और सीधा सीधा शनि पर्व की तरफ देखती है, यानी कुल मिलाकर के शुक्र पर्व से जब रेखाओं का संबंध ज्यादा सूर्य पर्व की तरफ बने, बुध पर्व की तरफ बने, तो व्यक्ति के मन के अंदर मकानों की कामना, मकान बनाने की कामना, इच्छा, ऐसा बोल सकते हैं। अब बात करते हैं इसके बाद हम आपकी यहाँ पर Bhagya rekha के बारे में। Bhagya rekha को यदि आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि Bhagya rekha का उदय यहाँ से हुआ है, यानी कि इस जगह से Bhagya rekha का उदय और यहाँ ऊपर Bhagya rekha और इधर मंगल से Bhagya rekha का उदय, यानी कुल मिलाकर के कई क्षेत्रों से आपको दिखाई देगा कि ये भाग्य रेखाएं उदय हो रही हैं। अब इनके मतलब क्या-क्या होते हैं? सबसे पहला मतलब तो ये होता है कि हाथ के अंदर Bhagya rekha है। दूसरी बात, इनका जो संबंध बनाया जाता है रेखाओं का, इनका संबंध बनाया जाता है व्यक्ति के जीवन के अंदर अचानक से कौन सी आयु के अंदर कितना लाभ। तो ये इस तरह का संकेत जो है उसको मैं आपको, आपको बताने वाला हूं अभी रेखाओं में आपके सवालों के जवाब में। तो Bhagya rekha हाथ में है। चलिए ये आपका हो गया। बात ये करिए, आपकी बात करता हूं सीधा यहाँ पर शुक्र पर्व के बारे में। शुक्र पर्व यहाँ पर पीड़ित है। अगर इसमें देखें तो कहीं छोटी छोटी रेखा है, कहीं स्क्रैची दिखाई देगा, कहीं छोटा मोटा दीप दिखाई देगा, कहीं डोटी डोटी काटने वाली रेखाएं होंगी, यानी बहुत ज़्यादा पीड़ित है। यानी कुल मिलाकर संसाधनों से आप संतुष्ट नहीं हैं। तो अब आपका सवाल लेता हूं मैं पहले, जॉब में प्रमोशन और सैलरी बढ़ेगी, ये आपने पूछा है आपका सवाल। उम्र है आपकी 36 साल। अब इसको देखिए कैसे करते हैं। जब आपके हाथ के अंदर हम यहाँ देखते हैं तो यहाँ पर आपकी ये उम्र का 35वां वर्ष है और इसके साथ में यदि आपको देखें तो ये बहुत हल्की सी सहायक रेखा भी साथ में है, यानी कि अगर कहें तो कुल मिलाकर के ये यहाँ वो स्थिति नहीं है जिसको कहते हैं कि बहुत मजबूती से बोल दूं और एक साथ कहने में यहाँ एकदम तरक्की हो गई। यहाँ पर अगर मैं देखता हूँ तो मुझे तो इस तरह का जरूर मैं आपसे कहूँगा कि कुल मिलाकर के आपके 37वें वर्ष में आप कहीं किसी जॉब को बदलने का प्रयास ना करें। कुल मिलाकर के आपको यहाँ पर अभी कोई ज़्यादा तरक्की के योग नहीं है। कम से कम मैं कह सकता हूँ कि डेढ़ साल तक तो ऐसे योग बिल्कुल नहीं। अगर आपने नौकरी परिवर्तन करने का प्रयास किया तो और भी ज़्यादा भारी नुकसान हो सकता है। तो कुल मिलाकर सैंतीसवें वर्ष पे ज़्यादा सावधानी, अभी कोई ज़्यादा प्रमोशन के योग दिखाई नहीं पड़ रहे हैं।
तो <clears throat> जॉब में प्रमोशन अभी दिखलाई नहीं पड़ता, अभी आप स्थिर रहिएगा, ज़्यादा जल्दबाजी मत करिए, किसी जॉब को छोड़ने का प्रयास मत करिएगा। बात करता हूँ उसके बाद आपने कहा अपना घर कब बना या खरीद पाऊंगा। जहाँ तक आपके हाथ से मैं देख-, देखता हूँ रेखाओं को और मकान बनाने की अगर बात करता हूँ तो 36 आपकी एज है और इसके बाद में कई जगह से इन चीज़ों को देखा जा सकता है। अगर मैं शुक्र पर से निकलने वाली रेखा को देख रहा हूँ तो यहाँ से एक हल्की सी रेखा का ये संबंध इस जगह से निकल के जा रहा है और यहाँ अगर आई इस पर देखता हूँ Bhagya rekha पर तो एक कट का खर्च यहाँ भी आ रहा है। तो कुल मिलाकर ऐसा लगता है कि ऐसा आपके जीवन में लगभग 42 से 43वें वर्ष के अंदर, 42 से 44वें वर्ष के अंतर्गत ऐसा अवसर आपको प्राप्त होगा। उसमें भी आपको कहीं ना कहीं कर्ज का सामना करना पड़ेगा, तब जाकर के आप कोई मकान फ्लैट ले पाएंगे। तो लगभग लगता है अभी 5 से 6 साल वर्ष। मेरा कोल का बिजनेस बंद पड़ा है, कब चल पाएगा? अब इसके लिए देखना पड़ता है कोयले के काम के लिए अगर हम देखेंगे तो कहीं ना कहीं इसका शनि मंगल से भी थोड़ा बहुत रोल माना जाता है। यहाँ पर यदि मैं देखूंगा तो मुझे कोई इतना ज़्यादा खराब नहीं लगता, लेकिन सहायक रूप से अगर आप उसको करना चाहें तो कर लीजिए, क्योंकि अभी उससे आपको कोई बहुत बड़े लाभ के संकेत नहीं है। तो सहायक या साइड बाय साइड अगर करना चाहें तो कर सकते हैं। तो कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कि यहाँ पर जब आपकी ये रेखा आपकी Aayu rekha से चल कर के चलती है तो व्यक्ति का संभालने वाला कोई घर वाला मिल जाता है, ऐसा हो जाता है। यहाँ से भी कोई मंगल पर्व से इस तरह रेखा का संबंध होता है तो कुल यानी कोई परिवार का व्यक्ति मिल जाए जो आपके साइड बाई साइड काम को संभाल सकता है, ऐसा। तो यहाँ कुल मिलाकर के आप उसे साइड वाइज कर सकते हैं, अभी कोई बड़े संकेत लाभ के दिखलाई नहीं पड़ते। बिजनेस में पार्टनर रख सकता हूँ, बिजनेस में पार्टनर बिल्कुल नहीं रख सकते। और साथ ही साथ क्योंकि यहाँ पार्टनर वाली रेखाएं ये जो आपस में काट रही हैं तो पत्नी से भी कुल मिलाकर खटास भरे संबंध रहते हैं, इनको भी सालना है और साथ ही साथ आपको पार्टनरशिप में लाभ के संकेत नहीं हैं। एस्ट्रोलॉजी में मेरा क्या भविष्य हो सकता है अगर करना चाहूँ तो? एस्ट्रोलॉजी के लिए बहुत बड़ा बृहस्पति का रोल होता है, बुध का बृहस्पति का ज़्यादा बड़ा रोल होता है एस्ट्रोलॉजी के लिए। यदि मैं वर्तमान की स्थिति से देखता हूँ तो मुझे नहीं लगता कि आप अगर उसको पूर्ण रूप से कहीं भी करना चाहेंगे, साइड बाय साइड करना चाहते हैं, धीरे धीरे बढ़ना चाहते हैं तो रेखा भी बाद में साथ देने लग जाएं तो ये उसे कर लें कोई साइड वाइज, लेकिन यहाँ पर कहीं कोई भविष्य पूरा नहीं है।
मेरे पास पैसे नहीं रुकते हैं, वो तो मैंने आपको बुध पर्वत से बता दिया कि अभी पर्वत दबा हुआ है तो पैसा आता है, इन्वेस्ट हो जाता है। तो कुल मिलाकर रेखाओं में भी अभी उसका कोई ज़्यादा रोल नहीं है। तो यहाँ सारी रेखाओं पर्वतों को पढ़ा मैंने और उसके बाद मैं बताने वाला हूँ अब आपकी Aayu rekha को। यहाँ पर यदि मैं आपकी Aayu rekha को पढ़ता हूँ तो Aayu rekha बहुत मजबूती के साथ जाकर के और लगभग लगभग मणिबंध को छूने का प्रयास करती है, यानी छिहत्तर से सतहत्तर वर्ष की आयु अभी वर्तमान में है, आगे भी ये रेखाएं बढ़ती रहती हैं, तो कोई ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। अब बात करता हूँ कि आपके जीवन के अंदर आपको Promotion मिले, तरक्की मिले, आपकी बाधाएं टलें, उसके लिए आप क्या करें, आपका जल्द मकान बने। तो मुझे मेरे हिसाब से आपको संकट नाशन गणेश स्रोत का पाठ रोजाना करना चाहिए। संकट नाशन गणेश स्रोत का लिंक मैं आपको दे रहा हूँ, उसका तो करें आप पाठ। दूसरी बात, आप जो है यदि आप चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी मेरी और कामनाएं भी पूरी पूरी हो जाएं और मेरा मकान की स्तर या मेरा जो भी मेरे कार्य वगैरह हैं वो सब पूरे हो जाएं, तो इसके लिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप जो है रोज़ाना अपनी पूजा के अंदर जो है आप श्री राम रक्षा स्रोत का पाठ भी कर लें। श्री राम रक्षा स्रोत इसको भी पढ़ लीजिएगा आप, तो ये दो पूजा कर लीजिएगा, आपको इससे काफ़ी लाभ मिलेगा। आपने नग में पहन रखा है पन्ना, ना पहने तो भी लाभ, पहने तो भी लाभ। आपने यदि यहाँ पर पहन रखा है माणिक्य तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर बराबर नीलम पहन रखा है तो मेरे हिसाब से नहीं बनता है। मेरे हिसाब से आपने रतन, आपका रतन सिर्फ बनता था और पुखराज, वो आप पहनना चाहें तो पहन सकते हैं, और मुझसे मिलना चाहें या मुझसे लेना चाहें तो मैं आपको मुहूर्त सहित वो लग पहुंचा सकता हूं। नमस्कार।